आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे 12460 शिक्षक भर्ती सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट के बारे में। सुप्रीम कोर्ट में फाइनल सुनवाई आज, थर्ड counselling और नियुक्ति पत्र Hold पर आ सकता है आज फैसला। चयनित शिक्षकों को खतरा है सुप्रीम कोर्ट से या नहीं, इसके बारे में जानेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट है आज केस की सुनवाई होगी या नहीं, ये सब कुछ क्लियर करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। और आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई की पल पल अपडेट पाने के लिए भी चैनल से अभी जुड़ जाएं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और देखते हैं 12,460 शिक्षक भर्ती मामला जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लिस्टेड हुआ है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, 12,460 शिक्षक भर्ती मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए पहली बार 28 अगस्त को लिस्टेड हुआ था और 28 अगस्त 29 अगस्त को सुनवाई नहीं हो पाई। उसके बाद 4 और 5 सितंबर को केस सुनवाई के लिए लिस्टेड किया गया, उस दिन भी सुनवाई नहीं हो पाई। और अब आज की सुनवाई के लिए फिर से एक बार केस को लिस्टेड किया गया है। तो केस लिस्टिंग की डिटेल देख लेते हैं और उसके बाद जो है आगे की चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती की जो लीडिंग एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई के लिए लिस्टेड है वो है Umesh Chandra versus state of UP, जिसका डायरी नंबर चौदह पाँच सौ तैंतीस स्लैश दो हज़ार बीस है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ये एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई के लिए यानी ग्यारह नौ दो हज़ार को honourable mister justice J K Maheshwari sir and honourable mister justice Rajesh Bindal sir की बेंच में सीरियल नंबर 109 पर लिस्टेड है। ये ध्यान देना है आप सभी को। यानी 12,460 शिक्षक भर्ती मामला आज एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट नंबर 8 में सीरियल नंबर 109 पर लिस्टेड है। अब दोस्तों, ये लिस्टिंग जो निकलकर सामने आई है, जो ये कॉज लिस्ट है आज की सुनवाई की, इसमें आप सभी लोग देख सकते हैं कि फाइनल हियरिंग यहाँ पे दिखाया गया है, final hearing not taken up not today, order date पाँच नौ दो हज़ार चौबीस को ये सुनवाई के लिए केस टेकअप नहीं हुआ था। तो दोस्तों, ये फाइनल हियरिंग को लेकर के जो अपडेट है, ये पिछली सभी सुनवाइयों से फाइनल हियरिंग के लिए ही केस लिस्टेड होता है, लेकिन सुनवाई के लिए केस टेकअप नहीं होता है। और आप सभी को बता दें, अब आज क्या है, क्या आज 12,460 शिक्षक भर्ती मामला सुनवाई के लिए टेकअप होगा? अगर टेकअप होगा तो कितने बजे तक सुनवाई का नंबर आएगा या टेकअप नहीं हो पाएगा? दोस्तों, आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 4 और 5 सितंबर की जो कॉज लिस्ट थी, जिसमें केस अपना केस जो है 109 नंबर सीरियल पर लिस्टेड था और वही काज लिस्ट जो है आज की सुनवाई के लिए भी है, यानी सेम केसेस आज भी सुनवाई के लिए लगे रहेंगे। और ऐसे में आप सभी को बता दें, अपना केस जो है आज अगर सुनवाई के लिए टेकअप होता है तो फ्रेश केसेस के बाद में एक सौ नौवें नंबर पर है। इस तरीके से मान लीजिए अगर फ्रेश केस 10 हैं कोर्ट नंबर 8 के सम्मुख और उसमें एडिशनल के एक सौ नौवें नंबर पर अपना केस लगा है, तो इस तरीके से टोटल 19वें नंबर पर अपना केस सुनवाई के लिए टेकअप होगा। और इस तरीके से 12,460 शिक्षक भर्ती मामला आज अगर सुनवाई के लिए टेकअप होता है तो 2 बजे के अराउंड ही आप सभी को अपना केस सुनवाई के लिए टेकअप होता नजर आएगा। लेकिन आज अपने केस की सुनवाई होती है या नहीं होती है ये डिपेंड करेगा अपने केस से पहले आने वाले केसेस की सुनवाई कितना टाइम कंज्यूम करती है, क्योंकि 101 नंबर का जो केस है वो लगातार टाइम कंज्यूम कर रहा है, 4 डेट अकेला खा गया है और अभी वो पूरी तरीके से फाइनल नहीं हो पाया है। तो अगर आज वो केस लगता है सुनवाई के लिए और वो कितना टाइम लेता है ये देखना होगा। और इसके साथ साथ 108 नंबर सीरियल पर जो केस लिस्टेड है अपने केस से जस्ट पहले, वो, वो भी एक बड़ा केस है और उस केस में सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई का कितना टाइम कंज्यूम होता है ये निर्भर करेगा 12,460 शिक्षक भर्ती की आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई होगी या नहीं होगी, ये इसी दो केस पर डिपेंड कर रहा है। अगर इन दोनों केसेस ने सुप्रीम कोर्ट सुनवाई का ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर लिया तो आज एक बार फिर से अपना केस ओवर हो सकता है और सुनवाई के लिए टेकअप नहीं होगा। और अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इन केसेस को जल्दी में निपटाते हुए आगे बढ़ा जाएगा तो अपना केस 100% सुनवाई के लिए टेकअप होगा। और अगर केस सुनवाई के लिए टेकअप होगा तो इसमें आर्गुमेंट होगा और सभी पक्ष अपना जो है पक्ष रखते हुए आएंगे आर्गुमेंट के दौरान। क्योंकि यहां पर आप सभी को बता दें पिछली सभी डेटेड में सरकार की तरफ से ऐश्वर्या भाटी मैम सुप्रीम कोर्ट में उपस्थित रहीं, विपक्षी अधिवक्ताओं की टीमें भी मौजूद रहीं, इसके साथ साथ चयनितों की टीमें भी जो है अपने अधिवक्ताओं के साथ में उपस्थित रहीं। और आज की डेट में सभी टीमों की तैयारी है, लेकिन अगर आज केस टेकअप नहीं होता है सुनवाई के लिए तो क्या होगा आगे, क्या इंतजार हम लोगों का बरकरार रहेगा, या आज केस अगर सुना जाता है तो क्या रिक्त पदों पर थर्ड counselling के लिए डायरेक्शन मिल जाएगा। और रिक्त पदों पर थर्ड counselling के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के नाम पर रोके गए नियुक्ति पत्र Hold वालों को भी जो है बड़ी खुशखबरी मिल सकती है आज की सुनवाई से, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बता दें, अगर बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से प्रेजेंट होने वाली ऐश्वर्या भाटी मैम की तरफ से जो अपना हलफनामा या एफिडेविट सबमिट किया गया है कोर्ट के अंदर, उसको डिफेंड करते हुए रिक्त पदों पर भरने के लिए सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन मांगी जाएगी और सुप्रीम कोर्ट कन्विंस हो जाती है सरकार के पक्ष से तो रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने को लेकर के थर्ड counselling के जो है वो डायरेक्शन दे सकता है। और अब आप सभी को बता दें के रिक्त पदों को भरने के लिए विभाग क्या चाहता है वो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर विभाग थर्ड counselling कराते हुए रिक्त पदों को भरने की बात करता है तो सरकार और विभाग की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में इसके लिए डायरेक्शन मांगी जाएगी और फिर आगे बढ़ा जाएगा और सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन मिलेगी तभी दोस्तों रिक्त पदों पर आगे कुछ होगा, अन्यथा अब सभी टीमें जो हैं वो जानती हैं कि इस केस में जो कुछ अपने हाथ आ जाए उसके लिए प्रयास कर लिया जाए। जैसे जो अभी तक second counselling open to all रद्द कराने को लेकर के जी जान से लगे हुए थे, उनको अब लग रहा है कि कहीं ना कहीं अगर सुप्रीम कोर्ट याची लाभ दे दे तो वही बहुत है। तो अब देखना ये कि सारी टीमों की तरफ से जो अधिवक्ता सुप्रीम कोर्ट में प्रेजेंट होंगे वो आर्गुमेंट किस पक्ष में करेंगे, सरकार क्या चाहती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सोशल मीडिया पर 12,460 शिक्षक भर्ती को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के आदेश को लेकर के तरह तरह की चीजें शेयर की जा रही। कुछ लोग रिक्त पदों पर थर्ड counselling के लिए डायरेक्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं जिले के अंदर कट ऑफ डाउन करते हुए सेकंड counselling के अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जाएगी रिक्त पदों पर, और कुछ लोग कह रहे हैं कि याची लाभ ही मिलने जा रहा है और कुछ नहीं होने जा रहा है। सबसे पहले जो कुछ भी हो हो जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के 4 दिन ऐसे निकल गए हैं सुनवाई की, उसमें आपका केस भी सुनवाई के लिए टेकअप नहीं हुआ है और आज अगर आपका केस सुनवाई के लिए टेकअप होता है तो उसमें आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करेंगे कि जिस तरीके से final हियरिंग के लिए कॉज लिस्ट में बोला गया है और आज केस टेकअप हो, final हियरिंग के लिए आर्गुमेंट हो और आने से वाली 1 से 2 डेट में केस final निस्तारित कर दिया जाए। वहीं दोस्तों नियुक्ति पत्र Hold वाले साथियों के लिए प्रयास कर रहे हैं। अर्पित श्रीवास्तव की तरफ से कहा गया था कि आप सभी लोग एससीईआरटी पहुंचकर सचिव सर से और निदेशक सर से मुलाकात कर लें सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से पहले, लेकिन कोई भी जो है अभ्यर्थी एससीईआरटी नहीं पहुंचे। उन्हें भी उम्मीद है कि निदेशक सर ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कंप्लीट होने के बाद आप सभी की नियुक्ति पत्र Hold मामले को सॉर्ट आउट किया जाएगा और अभी सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई नहीं हुई है और ऐसे में नियुक्ति पत्र Hold वाले अभ्यर्थियों की तरफ से एससीईआरटी पर मुलाकात नहीं की गई और इंतजार है कि सुप्रीम कोर्ट सुनवाई। तो कुल मिलाकर के आज उम्मीद करेंगे कि थर्ड counselling और नियुक्ति पत्र Hold वाले अभ्यर्थियों का इंतजार समाप्त होगा और सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से इन मुद्दों पर हल निकलकर सामने आएगा। वहीं दोस्तों सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल की जा रही है कि चयनित शिक्षकों को नहीं है खतरा। दोस्तों अभी आप इस तरीके से निश्चिंत नहीं हो सकते हैं क्योंकि आप सभी का जो स्कूल आवंटन या ज्वाइनिंग हुई है वो सब्जेक्ट टू आउटकम के तहत हुई है, यानी Umesh Chandra versus state of UP के नाम से जो एसएलपी है उस पर जो final डिसीजन आएगा वो आपकी नियुक्तियों को, आपकी ज्वाइनिंग को अफेक्ट करेगा। और अगर मान लीजिए second counselling open to all रद्द कराने वाले अभ्यर्थियों को सफलता मिलती है तो आप सभी को भी झटका लगेगा। तो ऐसे में चयनितों को इस भूल में नहीं रहना है कि चयनितों को कोई खतरा नहीं है। आप अपनी टीम और अपने अधिवक्ताओं के साथ सुप्रीम कोर्ट में जाएं और अपना पक्ष रखने के लिए मजबूत तैयारी के साथ जाएं, अन्यथा आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये कुल मिलाकर के आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई की अपडेट है और आज की केस सुनवाई होगी या नहीं होगी ये डिपेंड करेगी 101 नंबर और 108 नंबर केस सुनवाई के समय कितना टाइम लेते हैं। अगर वो दोनों टाइम ज़्यादा कंज्यूम नहीं करेंगे तो सुनवाई होगी, अगर ज़्यादा टाइम कंज्यूम करेंगे तो सुनवाई नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ, और सुप्रीम कोर्ट की पल पल की अपडेट पाने के लिए चैनल से जरूर जुड़ जाएं। यहां पर आप सभी को हर पॉइंट की जानकारी दी जाती रहेगी, पल पल की खबर। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।